गुड बॉनिंग स्टूडेंट्स आज हम हिंधी की पाठ्थय पूस्तक, perfect हिंधी पाठ्थय पूस्तक कक्षा 4 में गुंगान कविता के बारे में पढ़ेंगे गुंगान कविता मेथिलिशरन गुप द्वारा लेखे गई है गुंगान कवीता की कवी का नेम है मेथिली शरन गुफ्त गुंगान गुंगान का अर्थोता किसी की अच्छाईयों का वर्नन करना किसी के गुणों का वर्नन करना इसमें कवी ने भगत की प्रेशानियों के बारे में बताया है कि वह इस्वर के द्वार तक इश्वर के दर्शन करने जाता है परंतु उसे इस्वर के दर्शन नहीं हो पाई अब हम कविता आरम करते हैं तेरे घर के द्वार बहुत हैं किसमें होकर आऊं में सब द्वारों पर भीड मची है कैसे भीतर जाऊं में इसमें एक भगत अपने इश्वर को कहता है कि हे इश्वर तेरे घर के द्वार द्वार कार्थ होता है द्रवाजा कि तेरे घर के द्रवाजे बहुत है किसमे हो कराओं में में कौन से द्रवाजे से हो कराओं शब्द वारों पर भीड मची है कि सभी दर्वाजों पर बहुत भीड लगी हुई है कैसे भीतर जाओं में भीतर भीतर कार्थ होता है अंदर कि मैं कैसे अंदर जाओं कि सभी दर्वाजों पर भीड लगी हुई है और मैं कैसे अंदर जाओं द्वार पाल भै दिखलाते हैं कुछ ही जन जाने पाते हैं सेश सभी दक्के खाते हैं क्यों कर गुषने पाउं में द्वार पाल द्वार पाल मतलब पहरेदारी करने वाला या यद चोकिदार जो दर्वाजे के बार पहरेदारी करता है भग्त कहता है कि दरवाजे पर जो दवार पाल है वह बह बैकार्थ होता डर वह डर दिखलाते हैं कुछ ही जन जाने पाते हैं और कुछ ही जन लोग अंदर जाने पाते हैं शेश सभी दक्के खाते हैं और शेश तो सभी यहीं पर दक्के खाते हैं क्यों कर गुषने पाऊं में, और मैं कैसे गुषने और मैं उन में से कैसे अंदर आऊं, तेरे घर के द्वार बहुत हैं किस में होकर जाऊं मैं, कि है इस वर तेरे घर के दरवाजे बहुत हैं, और मैं किस में से होकर अंदर जाऊं, बीत चुकी है बेला शारी किन्तु नह आ मेरी बारी कुरू कुटी की अब तयारी वहीं बैठ गुण गाउं में कि ये इस वर मेरा शारा समय बेला बिला उता समय मेरा सारा समय बेथ चुका है किन्तु मेरी बारी नहीं आई कुरू कुटी की अब तयारी कुटी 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 कुटिया की में अब कुटिया की तयारी करूं और वहीं बैठ कर गुण गाउं और वहीं बैठ कर में तेरे गुण गान करूं और वहीं पर बैठ कर में तेरा गुण गान करूं तेरे घर के दवार बहुत हैं किस में होकर आ इस कवीता में कवी ने एक भक्त के मादन से बताया है कि ये इस वर तेरे घर के दर्वाजे बहुत हैं और कौन से दर्वाजे से होकर मैं अंदर आऊं सभी दर्वाजों पर भीड लगी हुई है और दर्वाजे पर जो पहरेदार खड़े हैं वे बहे दिखलाते हैं वे डरात लेकिन उन में से कुछ ही जन अंदर जाने पाते हैं और सेज सभी तो वहीं खड़े रह जाते हैं और और मैं भी अंदर नहीं जाने पाता हूं इंतजार करते करते मेरा सारस में बीथ चुका है अब मैं कुटिया की तयारी कर रहा हूँ और वहीं बैठ कर तेरे गुणगान करूंगा यह कवीता समाप्त हुई नेक्स्ट वीडियो में हम प्रेशन उत्तर करेंगे धन्यवाद